हेलो students, आज हम जानेंगे इसमें Gel Electrophoresis के बारे में। और ये जो Gel Electrophoresis है, इस टॉपिक को भी हमने बायोटेक्नोलॉजी वाले चैप्टर से लिया है। तो इसे आप समझते हैं क्या इसमें बताया जा रहा है। जो Gel Electrophoresis इसमें हम क्या लेते हैं, डीएनए का फ्रेगमेंट लेंगे। अब ये जो डीएनए का बड़ा फ्रेगमेंट है, इसके ऊपर हम इस पर रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज नाम का एंजाइम अप्लाई करते हैं। अच्छा, ये जो डीएनए का बड़ा फ्रेगमेंट है, इस पर भी हम ये देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर हमारे जो जीन ऑफ इंटरेस्ट हैं अवेलेबल हैं, उनके मतलब उनको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस पर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम का यूज़ करते हैं और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के थ्रू ये छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक हो जाता है, है ना। इसीलिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को हम मॉलिक्यूलर सीजर के नाम से भी जानते हैं। अच्छा, ये बात तो बच्चों आपको पता ही होगी कि जो डीएनए है वो कैसा मॉलिक्यूल होता है, वो एक नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल होता है, ठीक है। अब इसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको अलग अलग सेपरेट करने के लिए, इसको साइज़ के अकॉर्डिंग इसको सेपरेट करने के लिए हम एक मशीन का यूज़ करते हैं। और ये जो मशीन है ये कुछ प्लेट लाइक दिखाई देती है और इसके अंदर यहाँ पर ये वेल्स बनी हुई हैं। इन वेल्स के अंदर हम क्या करते हैं, इन वेल्स के अंदर ही हम डीएनए को सबसे पहले अप्लाई करेंगे, यहाँ पर हम इसको भेजेंगे। इसके अलावा इसको भेजें उससे पहले हम क्या करते हैं कि इसके ऊपर, इस प्लेट के ऊपर एक एगेरोज जेल को अप्लाई कर लेते हैं। क्या अप्लाई करेंगे, एगेरोज जेल। ये जो एगेरोज जेल है इसको हम सी वीड से ऑब्टेन करते हैं। जो सी वीड्स होते हैं, जो समुद्र में आने वाले जो वीड्स होते हैं, वहाँ से हम इसको लेंगे और इसको इसके ऊपर पहले अप्लाई किया जाएगा। ये सी वीड्स का क्या, यहाँ पर ये जो एगेरोज जेल है इसका क्या काम है कि इसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज देने का काम करता है और डीएनए क्या है, नेगेटिवली चार्ज है। इस टेक्निक का नाम क्या है, Gel Electrophoresis. मतलब यहाँ पर हम एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर रहे हैं। कैसे जनरेट हो रहा है, डीएनए एक नेगेटिवली चार्ज मॉलिक्यूल है और जो यहाँ पर जो मैट्रिक्स यूज़ किया जा रहा है ये मैट्रिक्स कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज है। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाएगा, इस वजह से इसका नाम क्या रखा गया है, Gel Electrophoresis. और इसको ऐसा इसके ऊपर अप्लाई करने से क्या होगा, इसमें अप्लाई करने से इसमें एक सीविंग इफेक्ट क्रिएट होगा। और सीविंग इफेक्ट क्या होता है, सीविंग इफेक्ट होता है कि डीएनए अपने साइज़ के अकॉर्डिंग सेपरेट हो जाता है। डीएनए क्या होगा, अपने साइज़ के अकॉर्डिंग सेपरेट हो जाता है। जो छोटे फ्रेगमेंट्स होते हैं वो ज़्यादा दूर तक रन कर पाते हैं, जबकि जो लार्जेस्ट फ्रेगमेंट्स होते हैं डीएनए के वो ज़्यादा दूर तक रन नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर ऐसा किया जाता है।
तो इस तरीके से इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो कटा हुआ हमारा डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं इनको इन वेल्स के ऊपर अप्लाई करते हैं। और यहाँ पर हमने पहले से क्या अप्लाई कर रखा है, अपना ये एगेरोज जेल अप्लाई कर रखा है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा और डीएनए किसकी तरफ मूव करेगा, एनोड की तरफ, ठीक है। यहाँ से मतलब यहाँ ये कैसा है, नेगेटिवली चार्ज है, और यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज है, मतलब यहाँ पर एनोड की वजह से यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज क्रिएट हो जाएगा। इस तरीके से डीएनए रन करेगा और यहाँ पर इस पर रन करने से यहाँ पर क्या जनरेट होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर जनरेट हो जाता है और इसी वजह से हमने इसका नाम क्या रखा है, Gel Electrophoresis नाम रखा है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि जो डीएनए के फ्रेगमेंट्स होते हैं अब अपने साइज़ के अकॉर्डिंग क्या हो जाते हैं, सेपरेट हो जाते हैं। ये हम पहले ही बता चुके हैं कि यहाँ पर हम डीएनए को उसके साइज़ के अकॉर्डिंग सेपरेट कर रहे हैं और यहाँ पर क्या इफेक्ट, क्या कौन सा यहाँ पर एक इफेक्ट बन रहा है जिसे हम क्या बोलते हैं, सीविंग इफेक्ट। और सीविंग इफेक्ट कौन प्रोवाइड करा रहा है, एगेरोज जेल यहाँ पर अप्लाई, एगेरोज जेल यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा है, ठीक है ना। अब देखो नेक्स्ट है यहाँ पर, ये तो हमने इसको इसके साइज़ के अकॉर्डिंग सेपरेट कर लिया। अब सेपरेट करने के बाद क्या करते हैं कि जो सेपरेटेड डीएनए के फ्रेगमेंट्स हैं इनको देखने का, देखा भी जाएगा, मतलब किस तरीके से हम इनको देख सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर क्या अप्लाई करेंगे नेक्स्ट, यहाँ पर हम इथीडियम ब्रोमाइड का यूज़ करते हैं। इथीडियम ब्रोमाइड से इसको हम स्टेन करेंगे और इसके साथ साथ यहाँ पर क्या डालेंगे, इसके बाद में इथीडियम ब्रोमाइड पर डालेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर यूवी रेज को हम एक्सपोज करते हैं इस पर, यूवी रेडिएशन को हम क्या करेंगे, इस पर एक्सपोज करेंगे, जिसके बाद हमें क्या मिलते हैं यहाँ पर ऑरेंज कलर के, ऑरेंज कलर के डीएनए के ब्राइट बैंड्स जो होते हैं वो हमें यहाँ पर मिल जाएंगे। ऑरेंज कलर के डीएनए के ब्राइट बैंड्स हमें मिल जाते हैं। और फिर ये जो ब्राइट बैंड्स होते हैं इनको हम क्या करेंगे, यहाँ से जो आ, हमारे पास जो एगेरोज जेल है और एगेरोज जेल से इनको कट करके अलग कर लिया जाता है, बाहर कर लिया जाएगा और इनको यहाँ पर इस जेल पीस से, एगेरोज जेल से काट के बाहर निकालने की जो टेक्निक होती है, इसी प्रोसेस को हम किस नाम से जानते हैं, इल्यूजन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये पूरा हमने आज किसके बारे में समझाया आपको, एगेरोज जेल के बारे में, सॉरी यहाँ पर हमने आपको Gel Electrophoresis के बारे में समझाया। I hope कि आपको समझ में आ गया हो और thank you बेटा। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो।